गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे old names and new names of क्या कंट्रीज़ क्या पढ़ेंगे? Old names and new names of countries countries मतलब देश, देशों के पुराने नाम और नए नाम। ये दोनों आज हम क्या करेंगे? पढ़ेंगे। पहले ये देश किस नाम से जाने जाते थे और आज ये देश किस नाम से जाने जाते हैं? इन सबको हम क्या करेंगे? लर्न करेंगे। चलिए, करते हैं लर्न। एक एग्ज़ाम्पल समझा दूँ मैं आपको? बताती हूँ। जैसे कि, क्योंकि ये कंट्रीज़ थोड़ी न्यू है आपके लिए, इसलिए मैं एक एग्जांपल बताती हूँ आपको। जैसे इंडिया इंडिया को कुछ लोग भारत के नाम से जानते हैं, कुछ हिंदुस्तान के नाम से जानते हैं, ठीक है? तो इंडिया को इन तीनों नाम से क्या है? सब जानते हैं। कोई इंडिया बोलता है, कोई भारत बोलता है, कोई हिंदुस्तान बोलता है, ठीक है? वैसे ही ये देश हैं, पहले इन्हें इन नामों से जाना जाता था और लेकिन आज इनके न्यू नेम्स क्या हैं? ये हैं, इन नामों से जाने जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। फ़र्स्ट आप देख रहे हैं क्या लिखा है? अबिसीनिया। क्या है ये? अबिसीनिया। अबिसीनिया को हम इथियोपिया के नाम से जानते हैं। किसके नेम से जानते हैं? इथियोपिया के नाम से। ब्रिटिश गुयाना, इसको, इसका न्यू नेम क्या है? गुयाना। क्या है? गुयाना। ये क्या लिखा है? सेलोन। सेलोन को अब हम किस नेम से जानते हैं? श्रीलंका। किस नेम से जानते हैं हम? श्रीलंका। फिर क्या लिखा है? जैरे। जैरे का न्यू नेम क्या है? कॉन्गो। क्या है? कॉन्गो। फिफ्थ क्या है आपका? Dutch East Indies. Dutch East Indies को आप किस नेम से जानते हैं? इंडोनेशिया। किस नेम से जानते हैं? इंडोनेशिया के नेम से जानते हैं। चलिए आइज क्लोज करिए अपनी, मैं बोलूँगी आप रिवाइज करिए, लर्न करिए मेरे साथ साथ। फर्स्ट है Abyssinia. The new name of Abyssinia is Ethiopia. The new name of British Guiana is Guyana. Very good. The new name of Ceylon is Sri Lanka. The new name of Zaire is Congo. The new name of Dutch East Indies is Indonesia. Very good. आँखें बंद ही रहने दीजिएगा, अभी लर्न नहीं हुआ है, मुझे पता है। Abyssinia, Ethiopia, British Guiana, Guyana, Ceylon, Sri Lanka, Zaire, Congo, Dutch East Indies, Indonesia. फिर से एक और बार, Abyssinia, Ethiopia, British Guiana, Guyana, Ceylon, Sri Lanka, Zaire, Congo, Dutch East Indies, Indonesia. Very good. अब मैं क्या करूंगी, जल्दी बताइए। हाँ, हमेशा की तरह न्यू नेम्स को हाइड कर दूंगी। टेस्ट लेना है ना मुझे आपका, इस वजह से न्यू नेम्स को हाइड करूंगी, ओल्ड नेम्स आपको दिखाऊंगी। फिर आप मुझे बताइएगा इन देशों को अब आप किस नेम से जानते हैं। ठीक है बच्चों, मैंने हाइड कर दिया। अब आप मुझे बताइएगा इन देशों को आप किस नेम से जानते हैं, इन देशों के न्यू नेम क्या है। फर्स्ट क्या लिखा है? अबिसीनिया। अबिसीनिया का न्यू नेम क्या है? Ethiopia. Very good. British Guiana, British Guiana का न्यू नेम क्या है? गुयाना। Very good. ये क्या लिखा है? सेलोन। सेलोन का न्यू नेम क्या है? हाँ जी, श्रीलंका।
जैरे। जैरे का न्यू नेम जैरे का न्यू नेम क्या है? कॉन्गो। वेरी गुड फिफ्थ क्या लिखा है? Dutch East Indies Dutch East Indies का न्यू नेम क्या है? इंडोनेशिया। अब मैं क्या करूँगी? ओल्ड नेम्स को हाइड करूँगी और आप मुझे बताएँगे न्यू नेम्स को देखकर कि इन देशों को पहले किन नामों से जाना जाता था। ठीक है बच्चों? क्या किया? ओल्ड नेम्स को हाइड कर दिया। अब आप मुझे बताइए मुझे अबिसीनिया। अबिसीनिया क्या है? इथियोपिया का ओल्ड नेम है। गुयाना। गुयाना का ओल्ड नेम क्या है? बताइए। British Guiana. Very good. Sri Lanka. Sri Lanka का ओल्ड नेम क्या है? सेलॉन। वेरी गुड। ये क्या लिखा है? कॉन्गो। कॉन्गो का ओल्ड नेम क्या है कॉन्गो का? बताइए। Zaire. Very good. Indonesia. Indonesia का ओल्ड नेम क्या है? Dutch East Indies. अब हम क्या करेंगे ये भी बताइए। हाँ हाँ, अब हम सिक्स टू टेन लर्न करेंगे। वन टू फाइव तो हमें लर्न हो गए बच्चों। वन टू फाइव हमने लर्न किए अभी। अब हम क्या लर्न करने वाले हैं? सिक्स टू टेन लर्न करने वाले हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं सिक्स में क्या लिखा हुआ है? फॉर्मोसा। फॉर्मोसा को किस नाम से जानते हैं आज हम? ताइवान के नाम से जानते हैं। किस नेम से जानते हैं? ताइवान के नाम से। फॉर्मोसा का न्यू नेम क्या है? ताइवान। ये क्या लिखा है? हॉलैंड। हॉलैंड का न्यू नेम क्या है? The Netherlands. क्या है? The Netherlands. ये क्या लिखा है? मडागास्कर। क्या लिखा है? मडागास्कर। मडागास्कर का न्यू नेम क्या है? मालागासी। क्या है? मालागासी। ये क्या लिखा है? मांचुकुओ। क्या है? मांचुकुओ। मांचुकुओ का न्यू नेम क्या है? मांचूरिया। क्या है? मांचूरिया। ये क्या लिखा है? मेसोपोटामिया। क्या लिखा है? मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया का न्यू नेम क्या है? इराक। फेमिलियर है ये वर्ड तो आपके लिए, इराक। ये कंट्री फेमिलियर है आपके लिए, इराक। ये हमने पढ़ी है पहले। चलिए रिवाइज करते हैं, आंखें बंद करिए। फॉर्मोसा का न्यू नेम क्या है? ताइवान। हॉलैंड का न्यू नेम क्या है? The Netherlands. Madagascar का न्यू नेम क्या है? मलागासी। मांचुकुओ का न्यू नेम क्या है? मंचूरिया। मेसोपोटामिया का न्यू नेम क्या है? इराक। फिर से आइज क्लोज ही रहने दीजिएगा। फॉर्मोसा का न्यू नेम क्या है? ताइवान। हॉलैंड का न्यू नेम क्या है? The Netherlands. Madagascar का न्यू नेम क्या है? मलागासी। मांचुकुओ का न्यू नेम क्या है? मंचूरिया। Very good. मेसोपोटामिया का न्यू नेम क्या है? इराक। फिर से Formosa, Taiwan, Holland, the Netherlands, Madagascar, Malagasy, Manchukuo, Manchuria, Mesopotamia, Iraq. अब मैं क्या करूंगी? न्यू नेम्स को हाइड करूंगी, ओल्ड नेम्स आपको दिखाऊंगी। मैंने क्या किया? न्यू नेम्स को हाइड कर दिया। अब आप मुझे बताइए फॉर्मोसा का न्यू नेम क्या है? ताइवान। Very good. Holland का न्यू नेम क्या है? बताइए।
The Netherlands. Very good, अच्छी तरीके से लर्न कर रहे हैं ना आप लोग। ये क्या लिखा है? मडागास्कर। मडागास्कर का न्यू नेम क्या है? मलागासी। ये क्या है? मांचुकुओ। मांचुकुओ का न्यू नेम क्या है? मंचूरिया। वेरी गुड। ये क्या लिखा है? मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया का न्यू नेम क्या है बताइए? ये इराक। वेरी गुड। फिर से फॉर्मोसा का न्यू नेम ताइवान। हॉलैंड का न्यू नेम बताइए मुझे? The Netherlands. Madagascar का न्यू नेम मलागासी। मांचुकुओ का न्यू नेम फिर से बताइए मुझे? मंचूरिया। वेरी गुड। क्या है? मंचूरिया। अब क्या लिखा हुआ है? मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया का न्यू नेम क्या है? इराक। वेरी गुड। अब आपको लर्न हो गए न्यू नेम्स। अब मैं क्या करूंगी? ओल्ड नेम्स को हाइड करूंगी, फिर आप मुझे बताइएगा इन देशों को पहले किन नामों से जाना जाता था।
कर दिया। अब आप मुझे बताइए ताइवान का ओल्ड नेम क्या है, जल्दी बताइए।
Formosa. Very good. The Netherlands का ओल्ड नेम क्या है बताइए? हॉलैंड। मलागासी का ओल्ड नेम क्या है? मडागास्कर। और मंचूरिया का ओल्ड नेम क्या है? मांचुकुओ। इराक का ओल्ड नेम बताइए मुझे, बताइए। मेसोपोटामिया। फिर से ताइवान का ओल्ड नेम क्या है? फॉर्मोसा। द नेदरलैंड्स का ओल्ड नेम क्या है? हॉलैंड। मलागासी का ओल्ड नेम क्या है? मडागास्कर। मंचूरिया का ओल्ड नेम क्या है? मांचुकुओ। और इराक का ओल्ड नेम क्या है बच्चों? बताइए बताइए जल्दी से। मेसोपोटामिया। अब हम क्या करने वाले हैं ये और बताइए। अब हमें वन टू टेन लर्न हो गए, अब हम क्या लर्न करेंगे? इलेवन टू ट्वेंटी। लेकिन उससे पहले हम कितने लर्न करते हैं? फाइव फाइव। तो पहले हम कितने लर्न करेंगे? इलेवन टू फिफ्टीन। ये रहे आपके इलेवन टू फिफ्टीन। चलिए फर्स्ट क्या दे रखा है? मलाया। मलाया का न्यू नेम क्या है? मलेशिया। ये क्या लिखा है? सेलिसबरी। सेलिसबरी का न्यू नेम क्या है? हरारे। ये क्या लिखा है? South West Africa. South West Africa का न्यू नेम क्या है? नामीबिया। ये क्या लिखा है? गोल्ड कोस्ट। गोल्ड कोस्ट का न्यू नेम क्या है? घाना। अंगोरा। अंगोरा का न्यू नेम क्या है? अंकारा। क्या है? अंकारा। आइज क्लोज करिए, लर्न करिए मेरे साथ। The new name of Malaya is Malaysia. The new name of Salisbury is Harare. The new name of South West Africa is Namibia. The new name of Gold Coast is Ghana. Very good. The new name of Angora is Ankara. फिर से एक बार, Malaya, Malaysia, Salisbury, Harare, South West Africa, Namibia, Gold Coast, Ghana, Angora, Ankara. अब मैं क्या करने वाली हूँ ये भी बता दीजिए मुझे। मैं न्यू नेम्स को हाइड करने वाली हूँ। ये देखिए मैंने क्या किया, हाइड कर दिया। अब आप मुझे क्या बताएंगे?
न्यू नेम बताएँगे, इन देशों के नए नाम बताएँगे। मलाया का new name Malaysia, very good. Salisbury का न्यू नेम क्या है बताइए? Harare, very good. South South West Africa का न्यू नेम बताइए मुझे। नामीबिया, जल्दी जल्दी लर्न कर रहे हैं इस बार तो आप लोग। गोल्ड कोस्ट का न्यू नेम घाना और अंगोरा का न्यू नेम अंकारा। फिर से Malaya, Malaysia, Salisbury, Harare, South West Africa बताइए Namibia, very good. Gold Coast, Ghana, Angora, Ankara. ये देखिए, अरे वाह, मेरे बच्चों ने तो सारे अच्छे अच्छे आंसर्स दिए हैं। आता है इसका मतलब आपको लर्न हो गया है, है ना। अब मैं देखिए, अब मैंने ओल्ड नेम्स को हाइड कर दिया है। अब आप मुझे क्या बताएंगे, इन देशों के पुराने नाम बताएंगे। मलेशिया का पुराना नाम क्या है, ओल्ड नेम क्या है? मलाया, वेरी गुड। हरारे का ओल्ड नेम बताइए मुझे। Salisbury, very good. नमीबिया का साउथ वेस्ट अफ्रीका, घाना का गोल्ड कोस्ट, अंगोरा का अंकारा का अंगोरा। फिर से मलेशिया का ओल्ड नेम मलाया, हरारे का ओल्ड नेम सैलिसबरी, नामीबिया का old name South West Africa, Ghana का ओल्ड नेम गोल्ड कोस्ट और अंगारा का ओल्ड नेम बताइए मुझे।